हेलो दोस्तों, जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल Tech Shadow में। मैं आपका दोस्त पुनीत चौहान फिर हाजिर हुआ हूँ आपके सामने फिर किसी एक नई समस्या का समाधान लाते हुए। पिछले मैं दो वीडियोस इस चीज पे बना चुका हूँ, how to update insurance in Parivahan और mparivahan, यानी कि परिवहन हो, mparivahan हो या कोई भी ऐसी एप्लीकेशन हो जिसमें कि लोग अपना गाड़ी नंबर डाल के चेक करते हैं insurance अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है। इन चीज़ों में लोगों को बहुत ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है। हालांकि ये सबसे ज़्यादा समस्याएं उनकी आती हैं जिन्होंने कहीं से insurance करा लेते हैं और insurance कराने के बाद लगभग मैक्सिमम 24 से 48 घंटे में या फिर हो सकता है हाथों हाथ भी insurance जो है वो अपडेट हो जाता है। तो insurance की एक्सपायरी से कुछ दिन पहले, मेरा सही मानना जो है insurance की एक्सपायरी से 4-5 दिन पहले या फिर 1 वीक पहले insurance जो है हमें वो रिन्यूअल करा लेना चाहिए, ताकि जो पुराना insurance है वो तो आपका अपडेटेड रहेगा ही, जो नया insurance आप लोग करवाएंगे अगर उसको अपडेशन में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत टाइम लगता है तो उसको उसके अपडेशन को लेके आपको कहीं दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। आपको कोई पुलिस पकड़ती है या फिर कहीं चेकिंग होती है तो उसमें जब एप्लीकेशन में चेक किया जाता है और पता लगता है आपने अभी हाल फिलहाल में insurance कराया और वो आपका अपडेट नहीं हुआ है, तो वहाँ पे आपको कई सारी सफाइयाँ देनी पड़ती हैं। आपको मोबाइल में insurance या फिर फिजिकल insurance दिखाना पड़ता है, कई चीज़ें उनको समझानी पड़ती है, टेक्निकल चीज़ें समझानी पड़ती हैं। कई बार उनको टेक्निकल चीज़ें भी समझ में नहीं आती है। तो इस चीज़ को देखते हुए बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना लोगों को करना पड़ता है और लोग करते भी हैं। इसके ऊपर मुझे काफ़ी कमेंट और काफ़ी मैसेजेस व्हाट्सएप पे और ईमेल आ चुके हैं, तो फिर से मैं इस पे एक नई video बना रहा हूँ। Insurance अपडेट के लिए जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, insurance अपडेट कराने के लिए जिस भी insurance कंपनी से आपने insurance कराया है, देखिए कई तरीके होते हैं insurance कराने के भी। पहला तरीका है कि आपने, मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, आपने डायरेक्ट HDFC की साइट पे जाके और सीधा सीधा HDFC वालों से आपने insurance करा लिया, ठीक है, पहली चीज हो गई ये। दूसरी चीज ये कि आपने किसी ब्रोकर के थ्रू जाके कराया, कराया आपने HDFC का ही, बट वो insurance आपने किसी ब्रोकर के थ्रू कराया, दूसरी चीज। तीसरी चीज, आपने किसी आ, ऐसी साइट पे जाके किया, जैसे कि कई सारी साइट्स होती हैं insurance की, उन साइट पे जाके आपने वहाँ पे कई सारे insurance आते हैं, उसमें से आपने HDFC select कर लिया और आपने insurance कर लिया। अब आप लोग इस चीज में ये कंफ्यूज रहते हैं, कई लोग इस चीज में ये कंफ्यूजन रहती है उन लोगों को कि अब हम कांटेक्ट करें तो करें कहाँ। एक तरीका मैंने आपको ये भी बताया था कि आप परिवहन, mparivahan की जो एप्लीकेशन है उस एप्लीकेशन को आप खोलोगे तो कॉन्टेक्ट अस में आपको mparivahan की भी ईमेल आईडी उसमें दिखाई दे जाएगी। mparivahan की जो ईमेल आईडी आपको उसमें दिखाई देगी उस पर भी आप अपने insurance की कॉपी लिख में अटैचमेंट में डाल के और उनको मेल कर सकते हैं, उसमें लिख सकते हैं जो भी आपको दिक्कत आ रही है, आपका insurance जो है वो अपडेट नहीं हो रहा या गलत अपडेट है या पाँच साल का थर्ड पार्टी और एक साल का फर्स्ट पार्टी है और फर्स्ट पार्टी एक्सपायर हो गया, बट insurance तो अब भी पाँच साल के लिए, तो उस चीज़ में आप उसको मेल कर सकते हैं, वो दोबारा से उस चीज़ को अपडेट कर देंगे। अब इसमें आपको क्या करना है, जैसे आपने डायरेक्टली एच डी एफ सी की साइट पे जाके एच डी एफ सी का insurance ले लिया, इस केस में आपको डायरेक्टली जो आपके insurance में नीचे ईमेल आईडी लिखी होगी एच डी एफ सी वालों की, क्योंकि आपने डायरेक्ट एच डी एफ सी की साइट पे जाके करवाया है उसको और उस एच डी एफ सी का insurance आपने लिया है, तो आप वेबसाइट पे जाके या फिर insurance में नीचे मेल आईडी दी होती है उस पर आप डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कीजिए, क्योंकि ये जो insurance है आपने ये किसी के थ्रू नहीं खरीदा है, ये आपने डायरेक्ट एच डी एफ सी की साइट से खरीदा है, या कोई भी insurance कंपनी है उसकी आपने साइट से खरीदा है। आप जाके डायरेक्टली उनको मेल कर सकते हैं और वो आपकी समस्या का समाधान कर देंगे। आप उनको मेल करेंगे सीधे सीधे और वो आपके insurance को, जो भी उनका टाइमिंग पीरियड होता है चौबीस से अड़तालीस घंटे, बहत्तर घंटे, उस टाइमिंग पीरियड के अंदर वो आपके insurance को अपडेट कर देंगे। दूसरी चीज, अगर आप किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट पे जाके और तब उसमें से किसी कंपनी का insurance परचेज करते हैं और उसमें से मान लीजिए आपने एच डी एफ सी का किया, तो उस टाइम पे आप डायरेक्टली एच डी एफ सी को अप्रोच नहीं कर सकते। उसमें आपको क्या करना है केस में कि जिस भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन पे जाके या वेबसाइट पे जाके आपने insurance को परचेज किया है, आपको मेल करना है उस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को या वेबसाइट वाले को जहां से आपने इसको परचेज किया है। डायरेक्टली insurance कंपनी को ना करके आप उस थर्ड पार्टी बंदे को जिस भी वेबसाइट और एप्लीकेशन से किया है उस पर जाके आप मेल करेंगे। उनको मेल में अपने insurance की कॉपी अटैच करके भेजेंगे और उसमें लिखेंगे अगर अपडेट नहीं हो रहा है तो एक दो तीन चार लाइनें लिख देनी है कि हमने आपके यहाँ से insurance खरीदा है और I have purchased a insurance from your this website and in mparivahan app I am unable to see that my insurance is updated there, kindly update my insurance, I am sending you the insurance copy along with all the details. इस तरीके से कुछ दो तीन चार लाइनें लिख के आप उनको मेल कर सकते हैं। तो ये है आपके कई तरीके insurance को अपडेट करने के लिए। अगर फिर भी आपको बार बार इस तरीके की समस्याएं आती है तो आप मुझसे कंसल्टेंसी ले सकते हैं। अगर क्या किसी को insurance अपना रिन्यूअल कराना है या फिर insurance update में कोई दिक्कत आ रही है तो इस video में मैंने आपको अपना व्हाट्सएप का नंबर दे दिया है, video पूरी देखिएगा तो व्हाट्सएप का नंबर आपको मिल जाएगा। उसका स्क्रीनशॉट लेकर सेव कर लीजिए, नंबर Tech Shadow के नाम से। मुझे व्हाट्सएप पे अपनी प्रॉब्लम बताइए, पूरी कोशिश करूंगा समाधान करने की। तो व्हाट्सएप पे भी आप मुझसे बात कर सकते हैं। खासकर अगर इस तरीके की समस्याएं आपके साथ बार बार आ रही है तो आप insurance रिन्यूअल जब भी कराएं तो एक बार बात जरूर कर लीजिए व्हाट्सएप पे। जो भी आपकी बेस्ट कोटेशन होगी, जो भी बेस्ट प्राइस होगा आपको लोवेस्ट प्राइस में, और अपडेशन की समस्या जैसे कि मैं जानता हूँ हर किसी को आती है लगभग, तो वो अपडेशन की समस्या भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। आपको लो कॉस्ट में सबसे अच्छा insurance मैं आपके लिए चूज़ करके और आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ये करा लीजिए, और अच्छी कंपनी सजेस्ट करूंगा जिससे कि आपको ये बार बार insurance update कराने की समस्याएं ना आए। तो रिन्यूअल के टाइम पे ज़रूर मुझे एसएमएस कीजिएगा व्हाट्सएप पे।
नंबर सेव कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा video में से। कोई भी किसी भी तरीके की समस्या आती है RTO रिलेटेड, automobile sector से रिलेटेड या कोई टेक रिलेटेड, insurance अपडेशन से रिलेटेड, कोई भी किसी भी तरीके की समस्याएं आती है, आप मुझसे सीधे बात कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। कोई भी किसी भी तरीके की परेशानी होती है या नॉर्मली भी बात कुछ करना चाहें, कुछ पूछना चाहें तो उसके लिए भी कंसल्टेंसी अवेलेबल है, चार्जेबल है, आप वहाँ पे भी बात कर सकते हैं। नॉर्मली बात करने का कोई चार्ज नहीं है। आप लोगों का प्यार हमेशा हमारी वीडियोस पर इसी तरीके से बना रहे, यही आशा हमें आपसे हमेशा थी, है और रहेगी। फिर मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट video में किसी समस्या का समाधान लेकर। तब तक के लिए आप लोग ज़रूर अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय श्री राम।